हेलो दोस्तो एक बार फ्री से स्वागात है हमारी यूटूब चैनल लर्न सम्तिंग में है मैं हूँ सुर्ज और आज की इस वीडियो में हम दिखेंगे चैप्टर फूर जो है डिफेंशिल लिवेशन और फर्स और एंफर्स अर डिग्री हाय दिखना है थर्ड में अब हमने अपने लास्ट वीडियो में देखा और यह अब हम दिखने आरे फूर्थ में तो चली आएए देखते हैं सुह हम अपना चालू कहते है क्या क्लेरियौट मेतर इस पेलिंग है C-L-A-I-R-A-U-T कोमा राल का हैस एक्वेशन तो the equation of the form x is equal to p x plus function of p function of p is known as Clairiot method मतब जब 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 कोई equation is format माँगा y is equal to p x plus function of p तो उसे हम क्या कहेंगे ? Clairiot कहेंगे अब p क्या है हमारा तो p श्टार्टिंग मैंने कहा था dy by dx है और x का है x is a normal form और p of f sorry f of p क्या है तो function of p है मतब कोई ऐसा value जो जैसे f of x हम लोग कहेंगे तो यहां पर क्या है f of p है चलिए आएए देखते है फिर उसके बाद से किसमें आए चाहिए y is equal to xp plus 1 upon p तो उसे क्या कहेंगे हम लोग Clairiot equation कहेंगे सो हमारा यहां पर first question दे दिया है अब हम लोग को इसको replace करना है replace क्या करना है dy by dx के लिएगा हम लोग क्या लिखना है p तो क्या हो जाएगा p minus 1 y minus x into p is equals to p अब हम लोग क्या करना है directly जो p minus 1 है उसको दूसरे साइड बेच देना है इस साट खाली y रखना है जो left hand side है तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा p divided by p minus 1 और यहाँ पर क्या हो y minus xp जो यहाँ पर first था फिर इसको भी उस साट भीज देना तो क्या y is equals to p upon p minus 1 जो पर first था और जो नया है क्या plus xp यहाँ minus था तो उस साट यहाँ plus हो गया मतलब positive हो गया negative तो साट positive is equal to के दूसरे साट फिर y is equals to p upon p minus 1 plus px इसको arrange करके लिख देंगे पहले p आता है ना इसलों पहले p लिख देंगे फिर उसके बाद से आगे देखते हैं आगे क्या है जैसी हमारे यह लिख लिख लिया तो इसको एक बार चेक कर लिजए अगे क्या है x power 0 है जो क्या होगा हमारा 1 हो गया और p of x है वैसे तो यह कहा हूँ यह हमारे क्या है x into p है और 1 upon p है मतला function of x sorry function of p तो हमारे क्या होगा p upon p-1 यह नहीं है तो फिर उसका होगा this is a clear out equation और क्यों match खागया अब directly हमनों क्या करना है y का हम लोग ने left-hand side में रखा है dy by dx is equal to derivative of p into x plus derivative of p divided by p minus 1 अब हम लोग इसका derivative लेंगे तो पहले तो हमारे का है u into v यहाँ पर रूल लगया u into v का मैंने last lecture में आपको formula दिया था, क्या formula है u बहार आएगा और derivative of किसका होगा v होगा फिर plus v बहार रेगा और derivative of u आप कोई भी पहले बहार ले सकते हैं लेकिन next time उसका derivative लेना है तो यहाँ पर हमारे u का है p है और x का है हमारे v है तो हम पहले u बहार लिकाले में पहले p बहार लिकाले derivative of x with respect to dx तो 1 हो जाएगा तो इतना हो गया कोई भी आगे पिछले कीजिए अब x को बहार लिकालेंगे और derivative of p लेंगे तो क्या होगा x बहार तो dp upon dx इतना solve हो गया ना हम अब इसको solve करेंगे तो पहले तो हमारा यहाँ पर थोड़ सा formula लग लग लगए यहाँ पर upon वाला formula है कौनसा formula upon बतब u upon v कर लेना है जो हमारा परला term है मताब p फिर इसका से minus अब v बहार था तो अब कौन बहार आगा यू बहार आगा derivative of v divide by v square यह v है यह u है यह minus यह u और यह v है derivative फिर इसके बाद से हमारा यहाँ पर यह हो गया अब इसका derivative according to this परले यह बहार यह p-v तो p-v बहार आगया derivative of किसका p तो dp लिखा minus बीच में तो minus फिर इसका derivative किसका p-v तो कौन बहार आगा p बहार है तो p बहार आगा derivative of p-v 1 divide by p-1 the whole square जैसे यहाँ पर v square है फिर इसके बाद से यहाँ पर इसको जैसा है वैसे p-1 तो p-1 x into dp upon dx plus p-1 dp upon dx minus यहाँ पर भी क्या होगा यहाँ पर dp upon dx होगा क्योंकि यहाँ पर derivative लेंगे तो यहाँ इसका derivative directly dp upon dx होगा constant derivative जीद होगा तो फिर जाएगा और divided by p-1 का square अब मैंने आपको starting में बताया है कि हर जगह जहाँ पर dy by dx है इस chapter में उसका मतलब क्या है वह p है यहाँ पर dy by dx था तो उसको मैंने क्या ले लिए पी ले जाएगा अब यहाँ पर यह पर उससे जाएगा तो यहाँ पर जाएगा तो मैंने क्या कि इसी पर cancel करजेए यहाँ पर 0 लिग दिया और x into dp upon dx यहाँ पर इसको solve किया इसको solve कैसे किया यह देखिए इसको इसी रखा यहाँ पर dp upon dx था यहाँ पर dp upon dx था तो इसको common बाह लिए देखिए common लिकल दिया तो p-1 minus p था plus p और minus p cancel हो जाएगा क्योंकि same number different sign cancel हो जाता है 2 minus 2 0 होता है तो p-p तो यह भी तो 0 होगा यह cut हो जाएगा तो इसके बाद से p-1 पर रहे गई तो हमें उसे कुछ नहीं करना है तो यहाँ पर यहाँ पर है तो 1 dp upon dx हो जाएगा यहाँ पर x है हमारा high तो इसके बाद से इसमें आप common लिकालना है इसमें common लिकालेंगे तो dp upon dx लिक लिएगा तो इसे दिखेंगे तो x-1 upon p-1 square होगा तो इसके बाद से अब हम लोग ने लिकाल दिया अब हम लोग को यहाँ पर इसके बाद से यहाँ पर हम लोग क्या रखना है जो यहाँ पर x-1 upon p-1 square यहाँ पर हम लोग लोग रखना x-1 upon p-1 square इसको से भीज़ेंगे तो क्या हो जाएगा? positive हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर negative था फिर taking square root on both side square root on both side लिए root of x is equal to 1 upon p-1 1 हो जाएगा तो इसके बाद से under root of x मत्तों कि यहाँ डिवाइट कर से जाएगा multiply करेगा फिर यहाँ पर multiply हो जाएगा तो क्यों? under root of x into p-x यहाँ पर 1 था minus under root of x इस इकोल चुव 1 फिर इसके बाद से इसको वहाँ भीज़ेंगे तो क्या हो जाएगा? positive हो जाएगा negative हो तो 1 plus under root of x फिर क्या करेंगे यहां पर पी रखेंगे अंडर रूट ओफ एक को वहां भेज देंगे सेम इसी जैसा यह भी कोशन है एक बार आप ट्राइक कीजिए और नहीं होता है तो मुझे कमेंट कीजिए मैं इसको पर भी एक वीडियो बना दूंगा देखिए और यहां पर यहां प तब तक लिए मिलते हैं नेक्स वीडियों बाइबाइबाइए से यह सुन हेव गुट दे दोस्तों